नमस्ते दोस्तों GeoJourney में आपका स्वागत है। दोस्तों जैसा कि हम mountain building की या पर्वत निर्माण की बात कर रहे थे और पर्वत निर्माण के अंदर भी हम लोगों ने कोबर महोदय और साथ ही साथ जो जेफरीज के थे उनके सिद्धांत के बारे में हम लोगों ने बात की थी। बट आज हम बात करेंगे जोली की जो थ्योरी थी, radioactive theory थी। तो रेडियो एक्टिव जो थ्योरी ऑफ जोली थी वो क्या थी बेसिकली, उसको आज हम गहराई से पढ़ेंगे। तो जो radioactive theory of Joly थी उसके बारे में 1925 में जो जोली जो ज्योग्राफर थे उन्होंने इसको गहराई से बताया और उस समय ये जो सिद्धांत था वहाँ उस समय के करंट जो टेक्नोलॉजी थी उस पर आधारित था, तो इसलिए ये जो सिद्धांत था बड़ा फेमस रहा। आज इस सिद्धांत को हम और गहराई से पढ़ते हैं और समझते हैं कि mountain building के अंदर उनकी जो अवधारणा थी, उनका जो सिद्धांत था वो कहाँ तक सत्य पर आधारित था। तो सबसे पहले बात देखते हैं रेडियो एक्टिव या radioactivity. तो radioactivity क्या होती है, सबसे पहले देखते हैं कि रेडियो एक्टिव तत्व क्या होते हैं। तो यूरेनियम जो 235 है और यूरेनियम 238 है और जो प्लूटोनियम है, ऐसे कुछ तत्व हमारी पृथ्वी के अंदर है, हमारी क्रस्ट के अंदर पाए जाते हैं, जिसके कारण वर्तमान में जो हमारी परमाणु ऊर्जा है वो इन्हीं तत्वों पर आधारित है। इन्हीं को हम हमारे जो परमाणु यंत्र है उनके अंदर यूज करते हैं। बट अब सेकंड बात देखते हैं radioactivity या radioactivity होती क्या है। ये जो हमारे तत्व हैं, इन तत्वों की कुछ खास बात होती है। इन तत्वों की खास बात क्या होती है कि इनके अंदर ऊर्जा कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा कंज्यूम होती है, ये ऊर्जा को अपने आप में बांधे रखते हैं। बट जैसे ही ये टूटते हैं, जैसे इनका ब्रेकडाउन होता है, तो ये बहुत ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा को जनरेट करते हैं, एनर्जी रिलीज करते हैं। और इसी एनर्जी के कारण हमें विद्युत मिलती है, परमाणु ऊर्जा मिलती है या फिर विद्युत मिलती है, टरबाइन चलते हैं और हमारी विद्युत की जो प्राप्ति करते हैं। बट पर्वत निर्माण में इसका क्या बात थी, क्या महत्व था, इसको जोली महोदय ने बताया। तो जोली ने 1925 में जब अपनी बुक लिखी the surface history of the earth, उसमें इन्होंने बताया कि जो हमारा क्रस्ट है, जो हमारा बेसिकली जो हमारी पृथ्वी है, उस पृथ्वी के ऊपर तीन तरह की लेयर हैं। सबसे ऊपरी लेयर और सेकंड लेयर उन्होंने बताया सीमा लेयर। तो सबसे ऊपरी लेयर को उन्होंने सियाल का नाम दिया, सबसे ऊपरी लेयर को इन्होंने सियाल का नाम दिया, इस लेयर को इन्होंने सियाल का नाम दिया, और जो सेकंड लेयर है उस लेयर को उन्होंने सीमा बताया।
और हर एक जो परत है उस परत की अपनी कुछ खास बात है। तो सबसे पहले इन्होंने ऊपरी परत जो हमारी सियाल है उसके बारे में कुछ खास बात बताई। इन्होंने बताया कि इसका जो घनत्व है, इसकी जो डेंसिटी है वो डेंसिटी 2.67 है और जो नीचे की परत है मतलब सीमा, इसकी डेंसिटी 3.0 है। अब ऊपर वाले की क्या है 2.67 और सीमा की कितनी है 3.0। तो इन्होंने बताया कि कम डेंसिटी के कारण जो सियाल है वो सीमा के ऊपर तैर रही है। क्या कर रही है? जो सियाल है वो सीमा पर तैर रही है, तैर रही है। और इन्होंने फिर बताया कि जो सियाल है, जो ऊपरी परत है, ये वाली जो परत है, इस परत के अंदर जो रेडियो एक्टिव तत्व हैं उनकी बहुत ज़्यादा मात्रा है और जो सेकंड परत है सीमा, उसके अंदर इनकी मात्रा कम है। और जिसके ज़्यादा मात्रा होने के कारण क्या है कि यहाँ पर ये टूटते फूटते रहते हैं और जिसके कारण ऊर्जा रिलीज होती रहती है। और जब ये ऊर्जा निकलती है तो विकिरणों के रूप में ये जो हमारी क्रस्ट है, जो ऊपरी पार्ट है, ये गर्म होता रहता है और साथ ही साथ फिर धीरे धीरे ठंडा भी हो जाता है। बट जब हम सीमा की तरफ जाते हैं, सेकंड लेयर की तरफ जाते हैं, इस लेयर में जब जाते हैं और इस लेयर में जब ये रेडियो एक्टिव तत्व टूटते हैं तो यहाँ से जो ऊर्जा निकलती है वो ऊर्जा धीरे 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 इस परत के अंदर इकट्ठी होना शुरू हो जाती है। अब इकट्ठी होना शुरू हो जाती तो उसके कारण क्या प्रभाव पड़ता है? अब जब ये इन्होंने बताया कि सेकंड लेयर के अंदर, मतलब जब ये सेकंड लेयर, इस वाली लेयर के अंदर, सीमा के अंदर ये ऊर्जा इकट्ठी होती है तो इकट्ठी होती है तो क्या होता है कि एनर्जी कंसंट्रेशन के कारण ये मेल्ट हो जाती है, कुछ टाइम बाद ये पिघल जाती है। परंतु जो ऊपरी पार्ट है इस सीमा का, मतलब इस परत का जो ऊपरी पार्ट है वो पार्ट कहाँ पर है? समुद्रों के साथ लगता हुआ है, जिसके कारण ये सॉलिड रहता है, सॉलिड रहता है। क्यों सॉलिड रहेगा? जैसे कि इन्होंने बताया कि अगर हम किसी गर्म सरफेस के ऊपर अगर पानी डालते हैं तो उसका ऊपरी भाग जल्दी ठंडा हो जाता है, बट जो नीचे का भाग है वो ज़्यादा गर्म रहता है। वही काम इन्होंने अपने सरफेस के ऊपर, हमारी पृथ्वी के ऊपर अप्लाई किया। तो इन्होंने बताया कि जो नीचे का पार्ट है वहाँ पर तो एनर्जी कंसंट्रेशन होता रहता है, बट जो ऊपरी पार्ट है वहाँ पर ऊर्जा का लॉस होता रहता है। क्यों लॉस होता रहता है? क्योंकि यहाँ पर ओशियन है और ओशियन के अंदर, वो समुद्रों के अंदर ये जो ऊर्जा निकलती है वो इनके अंदर घुलती रहती है, जिसके कारण ये ऊपरी भाग कठोर रहता है। बट जैसे ही जो हमारा सेकंड लेयर थी, जैसे ही जो हमारी सेकंड लेयर थी, जैसे ये सियाल हुई और ये जो सीमा थी, जब ये पार्ट जब पिघल जाता है, जब ये पिघल जाती है तो इसके ऊपर ये जो महाद्वीप थे और ये जो ओशियन थे उनके अंदर मूवमेंट होनी शुरू हो जाती है। और मूवमेंट कैसे? जैसे ये पिघली हुई अवस्था में होगी, ये वाला पार्ट पिघली हुई अवस्था में होगा, तो ये जो हमारे ओशियन है, कॉन्टिनेंट है वो नीचे की तरफ सबडक्शन हो जाएंगे, मतलब नीचे की तरफ बैठ जाएंगे। और जब ये नीचे की तरफ बैठेंगे, जब महाद्वीप नीचे की तरफ बैठेंगे, तो ये जो हमारे ओशियन थे, ये जो ओशियन थे वो ऊपर रह जाएंगे, ऊपर रहेंगे ना, क्यों? क्योंकि ये तो नीचे बैठ गया। जब ये ऊपर रहेंगे तो क्या होगा, धीरे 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 यहाँ भी क्या होगा, ओशियन अपने प्रभाव डालना शुरू कर देंगे। और जब ये प्रभाव डालना शुरू कर देंगे तो क्या होगा कि यहाँ पर जब प्रभाव डालना शुरू कर देंगे तो यहाँ पर क्या होगा, निक्षेपण शुरू हो जाएगा। निक्षेपण किस चीज़ का? क्यों? क्योंकि देखो, आप देखोगे कि समुद्र के अंदर महाद्वीपों के कटने के कारण क्या होता है, अपरदन होता है, और अपरदन के बाद वो जो तलछट है वो जमा होने शुरू हो जाएंगे। और जब जमा होने शुरू हो जाएंगे, लगाओ ये कोई महाद्वीप था, ये कोई महाद्वीप था, इस महाद्वीप का ये वाला पार्ट अगर समुद्र के अंदर चला जाता है, मतलब सबडक्शन हो जाती है, तो क्या होगा, अपरदन के कारण, इस पार्ट के अपरदन के कारण यहाँ पर निक्षेपण होना शुरू हो जाएगा, निक्षेपण शुरू हो जाएगा ना। यही बात इन्होंने बताई कि यहाँ पर निक्षेपण होना शुरू हो जाता है। और निक्षेपण के बाद यहाँ पर होना शुरू हो जाता है। और निक्षेपण के बाद क्या होगा कि धीरे धीरे यही निक्षेपण एक भूसन्नति का रूप धारण कर लेता है। अब भूसन्नति कैसे बनी, ये भाग उठा रह गया, ये भाग नीचे चला गया और ये भाग नीचे चला गया। तो क्या हुआ, हम लोगों ने देखा था कि दो स्थलखंडों के बीच का जो जलीय भाग है, तो ये वाला भाग क्या हो गया, भूसन्नति का रूप ले लेता है। सेकंड इन्होंने क्या बताया, इन्होंने बताया कि जैसे ही महाद्वीप, जैसे हमारे जो ओशियन है, जैसे ही हमारे जो ओशियन है, इन कॉन्टिनेंट के ऊपर, इन महाद्वीपों के ऊपर फैलना शुरू होंगे, तो ये नीचे क्या है, हमारी सीमा है, हमारी सीमा है, और ये भी किसमें है, लिक्विड में। तो ये क्या है कि तैर रहे हैं, और ये तैरेंगे तो क्या होंगे, ये हमारे चंद्रमा के कारण, चंद्रमा की ज्वारीय शक्ति के कारण इसकी तरफ आकर्षित होना शुरू हो जाएंगे, मून की तरफ आकर्षित होना शुरू हो जाएंगे। और जब ये आकर्षित होना शुरू होंगे तो यहाँ पर क्या होगा, अब ये महाद्वीप यहाँ पर था, पहले यहाँ पर था, बट अब इसने मूवमेंट की, सेकंड यहाँ पर पहुंच गया, तो क्या होगा, यहाँ पर ये ओशियन है ही, और नीचे क्या था हमारा, लिक्विड, लिक्विड सीमा थी। जब ये इस साइड मूवमेंट करेगा तो क्या होगा, धीरे धीरे ये पानी का विस्तार इसके ऊपर और ज़्यादा होता रहेगा, और ये सीमा धीरे धीरे फिर सॉलिड पार्ट में, सॉलिड लेयर में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगी। और सॉलिड लेयर में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगी तो दोबारा से जो पृथ्वी है वो अपना आकार कम करना शुरू कर देगी, और आकार कम करना शुरू कर देगी। और ये जो हमारे महाद्वीप थे, अब ये जो ज्वारीय बल के कारण मूवमेंट करते हैं, तो इनके ऊपर जो निक्षेपण था, ये जो निक्षेपण था, इस निक्षेपण के कारण वलित पर्वतों का निर्माण होना शुरू हो जाता है। और देखो, जब महाद्वीप मूवमेंट करते हैं, सीधी सी बात है, महाद्वीप मूवमेंट करते हैं तो कहीं ना कहीं ज्वारीय बल के कारण जो हमारे ओशियन है, ये जो हमारे ओशियन थी, वो भी कहीं ना कहीं प्रभाव में आएंगे। और प्रभाव में आएंगे तो क्या होगा, इनके अंदर जो निक्षेपण था उसके भी क्रैक या फिर फोल्ड माउंटेन क्या है, बनना शुरू हो जाएंगे।
फोल्ड माउंटेन बनना शुरू हो जाएंगे। और जैसे ही ये भी मूवमेंट करना शुरू कर देंगे तो ये जो तली थी, ये जो सीमा थी, जो पहले लिक्विड थी, अब धीरे धीरे क्या होगी, सॉलिड हो जाएगी। और जब सॉलिड होगी तो क्या होगी, इसके ऊपर की जो ये पपड़ी थी वो भी सिकुड़ना शुरू हो जाएगी। और सिकुड़न के कारण क्या होगा, इसके अंदर फिर से क्रैक आएंगे और फिर से क्या होगा, भ्रंश का निर्माण होगा। और भ्रंश का निर्माण से क्या होगा, फिर दोबारा से पर्वतों का निर्माण होगा। तो ये कुछ इन्होंने अपना सिद्धांत बताया, बट इस सिद्धांत का उस समय तक कुछ लोगों ने क्रिटिसाइज किया। और क्रिटिसाइज किस आधार पर किया, तो सबसे पहले बताया कि जो radioactivity की जो आपकी नॉलेज है वो कहीं ना कहीं अभी तक भी कम है। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर वर्तमान में भी बहुत सारी जो रिसर्च है वो चल रही है कि ये कहाँ तक एनर्जी और जनरेट कर सकता है। तो इस आधार पर इनकी आलोचना हुई। सेकंड, इन्होंने बताया कि महाद्वीपों का जो ज्वारीय बल के कारण वेस्ट की साइड, इन्होंने बताया ना कि वेस्ट की साइड इन्होंने वेस्ट की साइड मूवमेंट करना शुरू किया, जिसके कारण पर्वतों का निर्माण हुआ। उन्होंने क्या बताया, पर्वतों का निर्माण हुआ। परंतु वर्तमान में जब देखा गया तो बहुत सारे महाद्वीप हैं जिनके वेस्ट साइड में कोई भी माउंटेन नहीं है। थर्ड, इन्होंने बताया कि जो भूसन्नति है, इन्होंने ये बताया था ना कि जब कोई महाद्वीप है, जब इन्होंने बताया कि ये जो महाद्वीप है जब नीचे की तरफ बैठते हैं तो इनके ऊपर क्या है कि ये जो ओशियन था, वो क्या करना शुरू कर देता है, निक्षेपण करना शुरू कर देता है। और निक्षेपण के कारण क्या है कि ये भूसन्नति में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये जो इनकी अवधारणा थी उसके ऊपर ऑब्जेक्शन हुए और उनका क्रिटिसाइज किया। और फोर्थ, इन्होंने बताया कि जो पर्वतों का निर्माण है, पर्वतों के निर्माण का काल है, उसके अंदर भी इन्होंने समानता नहीं बता सके। इन्होंने क्यों समानता नहीं बता सके? क्योंकि बेसिकली 5 युग माने जाते हैं, 5 युग माने जाते हैं जिसके अंदर पर्वतों का अलग अलग निर्माण हुआ। परंतु ये इन 5 युगों को एक्सप्लेन करने में भी कहीं ना कहीं असमर्थ रहे, जिसके कारण इनकी आलोचना हुई। तो दोस्तों, इस प्रकार हम लोगों ने आज जोली के जो रेडियो एक्टिव जो सिद्धांत था उसके बारे में बात की। उम्मीद है कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपके पास इससे रिलेटेड कोई सजेशन है तो कृपया आप हमारे साथ साझा कीजिए। तब तक के लिए आप बने रहिए। धन्यवाद।